और इस एडजस्टमेंट में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे क्या करते हैं, देखो है बड़ा सिंपल, लेकिन जब समझते नहीं है ना तभी गलत हो जाता है। और इसमें रट्टाफिकेशन तो बिल्कुल भी नहीं लग सकता कि ऐसे होगा तो ऐसे कर लेंगे। इसमें आपको समझना ही पड़ेगा कि इस सिचुएशन में इसका ये ट्रीटमेंट रहेगा। ठीक है, अब सबसे पहले तो हमें समझना है कि investment fluctuation reserve क्या होता है। एक एक कट करके समझ लेते हैं। सबसे पहले इन्वेस्टमेंट क्या होता है ये समझिए आप। ठीक है, इन्वेस्टमेंट क्या होता है, यहां पे मैं एक सिंपल सा एग्जांपल ले रहा हूं। इन्वेस्टमेंट का मतलब मैं लेके चल रहा हूं यहां पे शेयर, ठीक है ना। अब शेयर्स वही आपका जो कि शेयर मार्केट में होता है, जो आपने पहले चैप्टर में देखा है, उसी शेयर्स की हम बात कर रहे हैं। ये शेयर ना आपका शेयर मार्केट के अंदर ट्रेड होता है, स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड होता है, और ये बहुत ही हाईली फ्लक्चुएट होता रहता है। फ्लक्चुएट का मतलब क्या है, ये मे बी मैं अगर आपको सिंपल सी बात करूं तो आज 31 तारीख है, 31 तारीख को मान लो ये 50 रुपए था, हो सकता है कि 1 तारीख को ये 60 हो जाए, और हो सकता है कि 2 तारीख को, वैसे 1 तारीख की छुट्टी रहती है, 2 तारीख को मान लेते हैं ये 40 हो जाए, और हो सकता है 5 तारीख को ये 100 हो जाए, और हो सकता है 4 तारीख को ये 20 हो जाए। एक शेयर की वैल्यू मान लो किसी कंपनी ने 1 लाख शेयर खरीदे हैं, 1 लाख नंबर ऑफ शेयर्स कितने के खरीदे, 1 लाख शेयर 50 रुपए का, तो 50 लाख रुपए का। अब एकदम से 60 हो गया तो उसका 60 लाख हो गया, 10 लाख बढ़ गए। एकदम से 40 हो गया तो 20 लाख का नुकसान हो गया, फिर एकदम से 100 लाख का, हाँ 10 लाख का नुकसान हो गया, और लास्ट में अल्टीमेटली फिर एकदम से 30 लाख का नुकसान हो गया। और ये सिर्फ 10-12 दिन की मैं बात बता रहा हूं। तो इन्वेस्टमेंट हमारा जो है ना बढ़ता घटता रहता है शेयर्स, है ना। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? अब कंपनी सर ऐसे कामों में पड़ती क्यों है? कंपनी ये चाहती है कि हम ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाएं, और जो एक्स्ट्रा पैसा है ना हमारे पास पड़ा हुआ, उस पैसे को बैंक में न रख के हम कहीं इन्वेस्टमेंट कर दें। तो मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं कि मैंने शेयर बाजार में इन्वेस्ट कर दिया, तो इन्वेस्ट करने के बाद हो सकता है कि मेरा बहुत तगड़ा नुकसान हो जाए, समझ रहे हो ना, बहुत तगड़ा का मतलब मैं बोल रहा हूं बहुत ज्यादा नुकसान हो जाए, और हो सकता है कि बड़ा तेज फायदा भी हो जाए।
तो फायदे के केस में हमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, फायदा होता रहेगा, हम तो फायदा लेते रहेंगे। लेकिन जहां ज्यादा नुकसान होने लगा तो फिर कंपनी डूबने के कगार पे भी जा सकता है, है ना। आपने खरीदा 50 रुपए में था और आपका 20 रुपए हो गया है। अगर आप बैलेंस शीट के अंदर ये 50 रुपए ही दिखाओगे तो पहली बात तो आप सब धोखे में आ जाओगे कि जी आज तो 20 है, आप तो 50 दिखा रहे हो, गड़बड़ी भी है। तो होता ये है कि हमारा इन्वेस्टमेंट जो है ना, जैसे कि बढ़ रहा है घट रहा है, इसको बोलते हैं फ्लक्चुएट होना। बढ़ने के लिए तो हमें टेंशन नहीं है, टेंशन किसके लिए? घटने के लिए। तो इसके लिए एक रिजर्व बना लेते हैं और उस रिजर्व को मान लेते हैं कि अगर मैंने 30 लाख रुपए का मान लेते हैं कि रिजर्व बना लिया है तो 20 रुपए हो गया, हमें चिंता ही नहीं है। 30 लाख का लॉस तो हम मान के चल रहे हैं कि हो सकता है, तभी तो हमने 30 लाख का क्या बना रखा है, रिजर्व बना रखा है। अगर हम ये चाहते हैं कि हमारा 30 लाख का लॉस नहीं होगा, मान लो मैंने बनाया 20 लाख रुपए का रिजर्व, तो इसका मतलब पता है क्या है, मैं 20 लाख रुपए तक का लॉस बियर करने के लिए तैयार हूं। 20 लाख रुपए तक का लॉस बियर कर सकता हूं, उसके ऊपर मुझे थोड़ी प्रॉब्लम होने लग जाएगी। अगर मैंने बनाया 10 लाख रुपए का रिजर्व तो बताओ कितने लाख रुपए तक का लॉस बियर कर सकता हूं, 10 लाख। तो यहां पे हमारा है investment fluctuation reserve. सबसे पहले इन्वेस्टमेंट पता चला शेयर मार्केट से रिलेटेड होगा, है ना। और जब शेयर मार्केट से रिलेटेड इन्वेस्टमेंट होगा तो ये हाईली फ्लक्चुएटेड होगा, बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट होता रहेगा। अब इस फ्लक्चुएशन से बचने के लिए हम क्या बना लेते हैं बताओ, रिजर्व बना लेते हैं। उस रिजर्व का क्या मतलब होता है कि इतने तक का रिजर्व, इतने तक का नुकसान तो हम बियरेबल है, हम झेल सकते हैं इतना नुकसान, उसके ऊपर नुकसान होगा तो भाई दिक्कत हो जाएगी, है ना। तो investment fluctuation reserve में कुछ एक एग्जांपल ले लेते हैं, आपको बताना है कि अब बताइए इसमें होगा क्या। ये तो मैंने नुकसान बताया, मान लो आप 10 लाख रुपए का रिजर्व बनाते हो तो इसका मतलब आप 10 लाख रुपए का लॉस बियर करने के लिए तैयार हो, लेकिन 10 लाख का लॉस हुआ ही नहीं, 20 लाख का फायदा हो गया। तो रिजर्व बनाया पता है कैसे होगा आपने, रिजर्व आपने बनाया होगा अपने प्रॉफिट में से पैसे बचा के, और जब आपका नुकसान ही नहीं हुआ, आपने प्रॉफिट को बचा लिया है, तो हम बोलते हैं भाई उस रिजर्व को जब नुकसान ही नहीं है तो रिजर्व को आपस में बांट लो, आपस में क्या करो, डिस्ट्रीब्यूट कर लो। तो IFR investment fluctuation reserve की मैं बात करूं तो ये डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में हम समझ लेते हैं, और आपको इसका डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन के ट्रीटमेंट बताते रहेंगे कि इसके अंदर क्या होगा, और आप भी समझते रहना। तो सर मैं मान लेता हूं कि मेरा इन्वेस्टमेंट जो है इन्वेस्टमेंट है मेरा मान लेते हैं 50 लाख का, ठीक है, और इसका मार्केट प्राइस सपोज करो मैं मान लेता हूं मार्केट प्राइस का मतलब समझ रहे हो जितने का है, और ये 50 लाख का मतलब जितने का मैंने खरीदा था मान लेते हैं, और मेरा आईएफआर भी मैंने बना रखा है। आप मुझे बताइए आईएफआर का फुल फॉर्म क्या है? Investment fluctuation reserve. मान लेते हैं मैंने 10 लाख का बना रखा है, इसका मतलब क्या समझे हम, 10 लाख के लॉस को बियर कर सकते हैं। नाउ मेरा मार्केट प्राइस क्या है, 50 लाख का है। तो पहले केस में बताइए मैंने खरीदा कितने का था, 50 का, और मेरा मार्केट में भी कितना चल रहा है, 50, तो यहां कुछ तो हुआ ही नहीं। तो ये रिजर्व मैंने कहां से बनाया होगा, अपने प्रॉफिट में से काट के। तो अब ऐसे सिचुएशन में क्या करेंगे, इस रिजर्व को हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे पता है? मान लेते हैं हमारे पास 3 पार्टनर है, ठीक है, तो 3 पार्टनर में अब सबसे पहले एक चीज और भी ध्यान देना, पता है investment fluctuation reserve दिखाने के दो तरीके हैं, एक तो ऐसे हो सकता है इन्वेस्टमेंट, और आईएफआर हमेशा लाइबिलिटी में देखने को मिलेगा, मान लेते हैं 10 लाख और ये ऐसे दे रखा है 50 लाख, ठीक है, और मार्केट प्राइस ना यहीं ब्रैकेट में दिखा देगा वो मार्केट प्राइस 50 लाख, कुछ ऐसे होगा। मैंने तो स्टेटमेंट में लिखा है लेकिन आपको क्वेश्चन में इस टाइप से देखने को मिलेगा। तो अब इसका मतलब तो हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ ही नहीं, इसको क्या करेंगे हम, डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो नए वाले बैलेंस शीट के अंदर मुझे एक बात बताइए, क्या आएगा आईएफआर जब हम बांट देंगे तो? नहीं आएगा, सिंपल सी बात है ना। अब जब ये लाइबिलिटी है, इसको मैं बोल रहा हूं बांटेंगे तो ये खत्म हो जाएगा, तो इसको डेबिट करना चाहिए क्रेडिट, तो इसका जर्नल एंट्री होगा आईएफआर, और मैंने बोला पार्टनर में बांट दो तो आपको पता है एक्स में बट जाएगा, वाई में बट जाएगा, जेड में बट जाएगा, और किस रेशियो में बटेगा you know very well. Simple सी बात। पहले केस में बताइए कोई दिक्कत समझ में आया? केस नंबर 2, मान लेते हैं मेरा इन्वेस्टमेंट, मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, 50 लाख का है, और एमपी क्या है, मार्केट प्राइस, और ये मैं मान लेता हूं अब 40 लाख का, ठीक है ना, 40 लाख का। अब आईएफआर जो है वो मेरा मान लेते हैं 10 लाख रुपए, ठीक है ना। मैं सेम एग्जांपल लेके चल रहा हूं ताकि आपको दिक्कत ना हो। पहला एग्जांपल ये था, दूसरा एग्जांपल ये है। अब बताइए मैं कितने रुपए तक का लॉस बियर करने के लिए तैयार हूं? 10 का। और नुकसान भी देखो 50 से 40 हो गया, 10 हो गया, तो यानी अब ये तो बचा ही नहीं ना, ये तो चला ही गया। क्या आप कुछ बांटेंगे हम? नहीं बांटेंगे कुछ भी। क्या कोई नुकसान है? अभी नुकसान नहीं है, पहले से नुकसान मान के बैठे थे, हमारा कोई लॉस नहीं है। ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, ऐसे सिचुएशन में हमारी जर्नल एंट्री भी देखेंगे, ये सिर्फ जो नई वाली बैलेंस शीट होगी ना इसका क्या एडजस्टमेंट और क्या ट्रीटमेंट है, मैं बॉक्स ही बना देता हूं जो कि ठीक रहेगा आपके लिए, समझने में थोड़ी आसानी रहेगी। और एक बार समझ जाओगे ना तो डेफिनेटली आपको हमेशा काम ही आएगा। ये चला जाएगा बैलेंस शीट में सबसे पहले आएगा। और बैलेंस शीट नए वाले की हम बात करें तो नए वाले बैलेंस शीट में हम शो करेंगे 40 लाख, ठीक है ना, 40 लाख रुपीस शो करेंगे। अब सर इसकी जर्नल एंट्री भी, बिल्कुल जर्नल एंट्री भी, क्योंकि ये तो खत्म हो गया ना, तो खत्म करने के लिए क्या करना पड़ेगा,
IFR to debit
IFR, और हमारा इन्वेस्टमेंट भी कम हुआ है
to investment
to investment कितने का, 10 लाख।
10 लाख।
ये जर्नल एंट्री होगी इसकी। बताइए कोई समस्या? दो केस समझ में आए? अब तीसरा आपके मन में जहन में ये आ रहा होगा कि मान लो अगर नुकसान हमारा 40 से ज़्यादा हो जाता तो, यही बनता है ना माइंड में डाउट। तो हम बात करें, मान लेते हैं तीसरा केस, इन्वेस्टमेंट जो है मेरा वो 50 लाख का है और IFR मैंने बना लिया था 10 लाख का। मार्केट प्राइस अब मैं रख लेता हूं, मार्केट प्राइस मान लेते हैं 35 लाख, ठीक है, मार्केट प्राइस क्या मान लिया हमने 35। अब आपको पता है नुकसान हो गया, मतलब मैं 10 तक था रेडी, बट 10 से कहीं ऊपर चला गया यार, इसमें ना थोड़ा ज्यादा नुकसान हो गया हमारा। तो अब इसका क्या ट्रीटमेंट होगा? मैं सबसे पहले बैलेंस शीट में क्या जाएगा जी, बैलेंस शीट में जो अमाउंट जाएगा ना वो 35 जाएगा, ठीक है। और आपने जितना सोचा था उससे कहीं आगे चले गया तो अब रिवैल्यूएशन में पहुंच जाएगा, ये 5 लाख रुपए रिवैल्यूएशन में पहुंच जाएगा डेबिट में, समझ रहे हो?
5 लाख।
बांटने के लिए तो कुछ बचा ही नहीं है, ठीक है। तो ये दो हमारा तो होगा अकाउंटिंग ट्रीटमेंट। अब जर्नल एंट्री की बात करते हैं, पहले दोनों अकाउंटिंग ट्रीटमेंट पता चला। नए वाले बैलेंस शीट में कितना जाएगा 35, क्योंकि अब हो गया 35 का। अब 5 का हो गया लॉस। कैसे 5 लॉस कंपेयर किया, 15 का टोटल हुआ लॉस वैसे, लेकिन 10 तो हमने पहले से बना ही रखा था, है ना, तो यहां से ही आ गया।
ये वाली बताना पीछे एक बार।
ये वाली रिपीट अभी देखते हैं। इसमें क्या था हमारा, 50 था, 40 था, 10 था, तो बैलेंस शीट में 40 जाएगा, नुकसान तो हुआ ही नहीं है,
क्योंकि हमने 10 का पहले से ही
पहले से ही नुकसान मान के बैठे थे तो नुकसान हुआ ही नहीं, इसकी जर्नल एंट्री हो गई सिंपल। लेकिन इस वाले में क्या था, हमारे उम्मीद से, तो इसलिए 5 रिवैल्यूएशन में गया। जर्नल एंट्री अगर करेंगे तो IFR तो खत्म ही हो रहा है ना हमारा, IFR तो डेबिट ही हो जाएगा, पूरा खत्म हो गया 10 लाख, साथ में नुकसान हो गया तो उसके लिए वर्ड नुकसान के लिए रिवैल्यूएशन 5 लाख, और मेरा इन्वेस्टमेंट कितने का कम हो गया बताइए, 15 लाख।
हाँ। 15।
बड़ा सिंपल सा जर्नल एंट्री है ये, समझ लोगे तो कोई दिक्कत नहीं और कभी भूलोगे भी नहीं। लेकिन वही है, एक बार आपने सोचा कि क्वेश्चन है करना है इसलिए कर रहे हैं तो फिर भूल जाओगे। सिंपल सी बात है कि भाई मैंने बताया था आईएफआर लाइबिलिटी में होता है और खत्म करने के लिए डेबिट करना पड़ेगा, और नुकसान भी डेबिट होता है। नुकसान जब भी होगा हमारा इस चैप्टर के अंदर किस नाम से होता है? रिवैल्यूएशन के नाम से, इसलिए डेबिट हो रहे हैं। अगर यही फायदा होता तो रिवैल्यूएशन पता है क्या हो जाता? क्रेडिट हो जाता। और इन्वेस्टमेंट तो मेरा गया ना, पहले पुरानी बैलेंस शीट में 50 लिख के बैठे थे ना, अब तो कितना दिखाएंगे?
35।
35 दिखाएंगे। तो इसका मतलब मेरा 15 का तो नुकसान ही हो गया इन्वेस्टमेंट का, ठीक है ना। अगले केस की बात करते हैं। नेक्स्ट केस हो सकता है हमारा, सर क्या हो सकता है, मान लेते हैं इन्वेस्टमेंट 50 लाख, ठीक है ना, और आईएफआर 10 लाख। अब मार्केट प्राइस की अगर मैं बात करूं ना तो मार्केट प्राइस कर देते हैं, मान लेते हैं 65 लाख कर देते हैं, ठीक है। कितने कर दिए हमने मार्केट प्राइस? 65 लाख रुपए। यहां तक देखिए कोई दिक्कत? अब आपको समझ में आ रहा होगा कि यहां पे तो सर नुकसान ही नहीं है, यहां पे तो प्रॉफिट है।
प्रॉफिट है 15
सबसे पहले हमारा ट्रीटमेंट, सबसे पहले दिमाग घूमेगा सर बैलेंस शीट में क्या होगा।
60।
तो सर बैलेंस शीट के अंदर आपका सिंपल सी बात करें तो 65 लाख रुपए दिखा देना मार्केट प्राइस, ठीक है ना। अब बात करते हैं सर नुकसान या फायदा। फायदा हुआ कितने का?
15 लाख।
जो फायदा होगा चाहे नुकसान होगा उसका एक ही मालिक है, रीवैल्यूएशन अकाउंट। पहुंचा दो रीवैल्यूएशन में, और फायदे हो गया तो आपको पता है कि आप क्रेडिट कर दोगे कितने से?
15 लाख।
15 लाख। तीसरा, ये रिजर्व तो पड़ा ही रह गया, रिजर्व का कोई काम कर पाए हम?
नहीं।
इस वाले में रिजर्व यूज हो गया था, इस वाले में भी रिजर्व यूज हो गया क्योंकि नुकसान से कंपनसेट हो गया। इस वाले में रिजर्व यूज नहीं हुआ तो रिजर्व बांट लिया था। क्या वही सिचुएशन वहां भी है, रिजर्व यूज हुआ या नहीं हुआ?
नहीं हुआ।
नहीं हुआ। तो ये रिजर्व भी जो है ना हमारा आईएफआर,
बढ़ जाएगा।
ये भी हमारा क्या होगा? डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता है सर? फिर से वही एंट्री होगा, IFR to X Y Z,
XYZ Y बढ़ जाएगा।
है ना। अब इन्वेस्टमेंट बढ़ा है उसकी भी जर्नल एंट्री करनी पड़ेगी ना। ये तो किस चीज की जर्नल एंट्री है?
IFR
IFR बांटने का, ये पार्टनर्स कैपिटल में बढ़ जाएगा। अब इन्वेस्टमेंट बढ़ा है उसकी जर्नल एंट्री, उसकी जर्नल एंट्री क्या होगा? इन्वेस्टमेंट बढ़ गया है अगर, तो हम क्या करें? इन्वेस्टमेंट डेबिट, और किसकी वजह से?
कितने रुपए?
15 लाख।
ये सिंपल सी एंट्री होगी। बताइए कोई समस्या? फिर से तीनों चारों देख लेते हैं एक बार, है ना। देखो आईएफआर कितना था 50, एक केस और बनता है वो कर दूं, वो भी कर ही देता हूं, फिर देख लेंगे, है ना। ये केस नंबर मैं पूरे बॉक्स में डाल देता हूं, इससे ऊपर कोई केस नहीं बनता और इससे ज्यादा कोई केस नहीं बनता, बस अमाउंट बदल जाता है और कुछ नहीं। Number 1, number 2, number 3, number 4 और नंबर 5। यहां लिख लेते हैं नंबर 5, नंबर 5। मान लेते हैं कि इन्वेस्टमेंट हमारा है 50 लाख, आईएफआर बताओ और कौन सा केस किसी के मन में ख्याल हो रहा हो ऐसा बन सकता है, क्या पता वही बन जाए। मार्केट प्राइस, दोनों बात हो गई, नुकसान है भी नहीं भी, है ना। तो इस केस में क्या होगा सर? इस केस में होगा हमारा,
IFR बढ़ जाएगा 5 लाख।
सबसे पहले तो हमें सोचना है बैलेंस शीट में क्या होगा। सर बैलेंस शीट में बताइए, बैलेंस शीट में कितने से आएगा?
45,000। 45 लाख।
45। अब बात सोच लेते हैं, फायदा है क्या?
नहीं।
नहीं। नुकसान है क्या?
नहीं।
नहीं। नुकसान तब होगा जब आईएफआर से आगे कूद जाएगा, वो आगे निकल जाएगा। फायदा तब होगा जब कोई भी नुकसान नहीं होगा और हमारा मार्केट प्राइस बढ़ जाएगा, तो नुकसान भी नहीं है। तो क्या रिवैल्यूएशन का कोई रोल?
नहीं।
कोई रोल ही नहीं। अब बात करते हैं, क्या हमारे पास आईएफआर कुछ बचा है या सब खा गए?
बचा है 5 लाख।
बचा है। कितना बचा है?
5 लाख।
इस 5 लाख को, क्योंकि 5 लाख का नुकसान हुआ, 10 का बना के बैठे थे तो 5 का बचा है, 5 को बांट देंगे हम पार्टनर्स कैपिटल में। कैसे बांटेंगे 5 को? Same IFR
2XYZ Y
2x 2y 2z।
2 0।
कोई समस्या? बीइंग वगैरह तो आपको पता ही है कि investment fluctuation reserve distribute in the old ratio, बस ये लिखा जाए। कैसे रेशियो में बांटना है ये सब तो मेरे को सिखाने की जरूरत नहीं है ना, वो तो पता ही है कैसे बांटेंगे। सर इसके बाद और कुछ भी हो रहा है क्या यहाँ पे? बैलेंस शीट में दिखा दिया ये। अब हमारा एक इन्वेस्टमेंट की भी जर्नल एंट्री करना सीख लो कि इन्वेस्टमेंट तो कम हुआ है ना, तो कम हुआ है हमारा इन्वेस्टमेंट, तो हम एंट्री करेंगे। हालांकि मैंने आईएफआर जो है ना थोड़ा सा, चलो डिटेल एंट्री कर देते हैं। डिटेल एंट्री, आईएफआर सारा खत्म करो जी, 10 लाख, 2x 2y और 2z, 10 बांट दें, कितना बांटे?
नहीं। 5।
बाकी 5 बच गए ना, 5 से इन्वेस्टमेंट कम करो, इन तीनों में बढ़ जाएंगे कितने, और 5 ये होगा एक्चुअल एंट्री।
5।
समझ में आई बात आपका? ठीक है। अब एग्जामिनर इसको तोड़ मड़ोड़ के जैसे मर्जी आपके सामने रिप्रेजेंट करे कंफ्यूज करने का। अगर ये आपको 5 केसेस पता है कुछ भी कर सकते हो, कोई भी एग्जामिनर बोल सकता है कोई इंफॉर्मेशन नहीं पता आपको, तो जी यही वाला केस हो गया। 50 लाख था, मार्केट प्राइस कितना है 50, आईएफआर कितना है 10। एग्जामिनर बोलते हैं हम नहीं बता रहे, तुम करो क्या कर सकते हो। तो भाई आप नहीं बता रहे तो हम यही कर सकते हैं कि कोई नुकसान हुआ नहीं है, तो सारा आईएफआर उठा के बांट दो,
1 4।
इससे ज्यादा तो कुछ कर नहीं सकते। तो इन सभी केस में एग्जामिनर बोले चाहे ना बोले, आपको अंडरस्टूड होना चाहिए कि इसका ये ट्रीटमेंट हमारा होगा। बताइए, पहले बताइए, कोई डाउट समझ में आ रहा है यहां तक? ठीक है। तो कितने एडजस्टमेंट है इसके? 5 है, जो आपको परेशान। हाँ मैं बताऊं तो आगे जो हमारा डेथ वाला चैप्टर है उसके अंदर भी आईएफआर अगर आ जाता है हमारा अगले चैप्टर में रिटायरमेंट के बाद, मेरे से बोलोगे सर आईएफआर करवा दो, डेथ वाले में छुड़वा दिया, मैं दोबारा यही उठा के दे दूंगा। लेकिन डिसोल्यूशन में चेंज है बिल्कुल, डिसोल्यूशन से कोई कंपैरिजन नहीं है। जब मैं करवाऊंगा डिसोल्यूशन के टाइम पे ना, तो मैं दोनों को कंपेयर कर दूंगा, देखो हमने रिटायरमेंट एडमिशन में ऐसे किया था और डिसोल्यूशन में ऐसे किया, तब आपको कोई कंफ्यूजन ही नहीं रहेगा, ठीक है ना। तो ये था हमारा आईएफआर। आपके बुक में क्वेश्चन भी दे रखा है, और क्वेश्चन अगर देखना चाहते हो इससे रिलेटेड करना, मैं बताऊं एडमिशन, retirement, डेथ तीनों में सेम होता है, तो आपको एडमिशन वाला क्वेश्चन भी अगर आईएफआर का उठा लोगे तो मतलब वही है, डिसोल्यूशन वाला भी उठा लोगे, डेथ वाला भी उठा लोगे तो वही है, चाहे चेंजिंग प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। तो चलिए पहले एक बार फटाफट से आप नोट करिएगा इसको, कोई दिक्कत यहां तक नहीं? तो ये आईएफआर के कुछ बच्चों को रहता है डाउट, अब क्या होगा नहीं होगा वो मैंने बता दिया, इसको नोट करिए एक बार आप।
ये कभी भी सीधे नहीं होते, हमेशा टेढ़े होते हैं।